लालू प्रसाद यादव जब जेल में थे, जब सजा काट रहे थे, उस दरमियान वो sonia gandhi को जेल से फ़ोन किया करते थे। इस बात को खुद सदाकत आश्रम पहुंचकर लालू प्रसाद यादव ने स्वीकारा है। जी हाँ, और इसके बाद अब सवाल ये उठ रहा है कि क्या लालू प्रसाद यादव इसके लिए अलग से सजा काटेंगे? क्या तीन से पाँच साल की उनको फिर से जेल होगी? क्या न्यायिक व्यवस्था में लालू प्रसाद यादव जो शेखी बघारे हैं, खुद के तारीफ में ये बात कह दिए हैं कि हम जब जेल में थे तब जो कांग्रेस में sonia gandhi हैं, जो सर्वे सर्वा है, उनसे हम फ़ोन पर बात किया करते थे। और कारण क्या था कि मौजूदा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह को राज्यसभा सांसद बनाने के लिए वो पैरवी करते थे और भी कई तरह की बातें लालू प्रसाद यादव ने स्वीकारी है। सदाकत आश्रम पटना में जिस तरह से मोबाइल पर कुछ कांग्रेसी नेताओं से बात करने की बात lalu yadav ने स्वीकार की है, अगर यह साबित हो गया तो उनकी मुश्किलें बढ़ सकती हैं। न सिर्फ मुश्किलें बढ़ सकती हैं बल्कि उनको इसके लिए सजा भी हो सकता है। जी हाँ, ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि जेल में चोरी छिपे मोबाइल रखना एक बेहद गंभीर कानूनन अपराध माना जाता है। जी हाँ, ऐसा नहीं है कि आप अपने लोगों से बात नहीं कर सकते, जिस नंबर से बात करना होता है वैसे चार नंबर जेल प्रशासन को बताने होते हैं। लेकिन मसला यह है कि कांग्रेस की ओर से जो एक आयोजन किया गया था श्री बाबू, जो श्री कृष्ण सिंह बिहार के पहले मुख्यमंत्री भूमिहार समाज से आते थे, उनके जयंती में एक सौ छत्तीसवें जयंती के उपलक्ष्य में वहां पर बजाबते चीफ गेस्ट के तौर पर लालू प्रसाद यादव मेहमान के तौर पर बुलाए गए। और वहां पर जब मंच से lalu yadav बोल रहे थे तो उन्होंने एक किस्सा सुनाया और उस कहानी में उन्होंने कहा कि जब वो रांची में जेल में बंद थे तो अखिलेश सिंह उनसे मिलने आए थे। लालू के मुताबिक अखिलेश सिंह बिहार से राज्यसभा की एक सीट पर किसी की पैरवी लेकर आए थे, लेकिन उन्होंने कहा कि अखिलेश को ही वह राज्यसभा भेजना चाहते हैं। तब lalu yadav ने जेल से ही sonia gandhi से फोन पर बात की थी। ऐसा वे तब कह रहे थे जब वे चारा घोटाले मामले में सजायाफ्ता थे और रांची जेल में रहकर भी फोन का इस्तेमाल करते थे। लालू प्रसाद कांग्रेसी नेता sonia gandhi और उनके करीबी अहमद पटेल जो हैं उनसे फोन पर बात किया करते थे। इस बात को बजाबते सार्वजनिक मंच से मीडिया के सामने, कांग्रेस के सभी कद्दावर नेताओं के सामने लालू प्रसाद यादव ने स्वीकार लिया है। जी हाँ, आपको बताएं कि साल अठारह सौ चौरानवे के जेल एक्ट में संशोधन करने के बाद जेल में मोबाइल फोन का इस्तेमाल करते पकड़े जाने पर तीन से पाँच साल तक की सजा हो सकती है। जी हाँ, और इसके साथ ही साथ बीस से पचास हजार रुपए का जुर्माना लग सकता है। तो आप सोचिए, जुर्माना तो बहुत कम है, बीस से पच्चीस हजार रुपया ही है, लेकिन जो सजा है उसकी अवधि तीन से पाँच साल तक है। अगर आप जेल में रहते हुए बिना पुलिस को जानकारी दिए चोरी छुपे फोन का इस्तेमाल करते हैं, और ये काम लालू प्रसाद यादव ने कर दिया है। इस बात को लालू प्रसाद यादव ने स्वीकार भी लिया है कि वे ऐसा किया करते थे।
देखिए, अब इसके बाद लगातार बीजेपी की तरफ से प्रतिक्रिया आ रही है और सबसे बड़ा सवाल यही है कि आखिरकार लालू प्रसाद यादव को हो क्या गया है, लालू प्रसाद यादव इस तरीके की बात क्यों कर रहे हैं, ये बड़ा सवाल है। एक तो सजायाफ्ता हुए, मतलब उन पर जुर्म साबित हुआ, सजा काटने के लिए वो जेल में गए और बीमारी के चलते उनको बाहर, मतलब जेल से बाहर आने का मौका मिला और उसके बाद वे लगातार इस तरीके के बयान दे रहे हैं जिससे वो खुद मुसीबत में आ सकते हैं। ये मतलब खुद के तारीफ में वो ये बात कह रहे हैं या जो भी कारण हो, लेकिन फिलहाल यह एक बड़ा राजनीतिक मुद्दा बन चुका है। बीजेपी को बोलने का मौका मिला है और बीजेपी लगातार अब कह रही है कि कोर्ट तक ये मामला जाएगा, जो न्यायालय है, कोर्ट है, वो इस पर संज्ञान ले और लालू प्रसाद यादव को कोर्ट जेल में रहते हुए चोरी छुपे फोन इस्तेमाल करते और वो भी sonia gandhi से बात करते हुए पकड़े जाने के जुर्म में उन्हें कम से कम तीन से पाँच साल की सजा, जिसका प्रावधान है बजाबते, वो इनको मिलना चाहिए। फिलहाल इस खबर में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।